दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि जब भारत और चाइना के बीच में साल 2020 में लद्दाख में झड़प हुआ था, तब चाइना के तरफ से भारत के साथ लगे हुए बॉर्डर रीजन में मतलब लद्दाख के आसपास के पहाड़ी क्षेत्र में अपने हल्के वजन के टैंक मतलब टाइप 15 टैंकों का डिप्लॉयमेंट किया गया था। और दोस्तों, चाइना के इन टैंकों के डिप्लॉयमेंट के खिलाफ जहां पे भारत के द्वारा तब मेन बैटल टैंक टी नाइनटी और टी सेवेंटी टू का डिप्लॉयमेंट किया गया था, तो वहीं पे हल्के वजन के टैंकों के कमी को देखते हुए indian army के लिए अब zorawar जैसे हल्के वजन के टैंकों का भी निर्माण किया जा रहा है। पर दोस्तों, इस चार साल के दरमियान जहां पे भारत की तरफ से अपने खुद के हल्के वजन के टैंकों का डेवलपमेंट किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ अब मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि चाइना इन चार सालों के दरमियान और एक मिस्टीरियस टैंक को निर्माण कर चुका है। और दोस्तों, हाल ही में ही कुछ वायरल फोटो के द्वारा दावा किया जा रहा है कि चाइना के द्वारा एक नए हल्के वजन के टैंकों का डेवलपमेंट किया गया है, जो कि आने वाले समय में भारत के लिए एक कंसर्न का कारण बन सकता है। अब दोस्तों, सोशल मीडिया में एक नए टैंक के फोटो को वायरल करते हुए दावा किया जा रहा है कि चाइना के द्वारा एक नए जनरेशन के टैंक को तैयार करके दुनिया के सामने लाया गया है। और दोस्तों, इसके साथ साथ चाइनीज मीडिया में ये तक दावा किया जा रहा है कि इन टैंकों के सहारे जो मॉडर्न आर्मर्ड वॉरफेयर है उसे संपूर्ण रूप से बदला जा सकता है। इवन कुछ मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक ये जो टैंक है ये असल में कटिंग एज टेक्नोलॉजी का एक ऐसा टैंक है जो कि 40 टन वजन से कम है और ये केवल मात्र दो क्रू मेंबर से ही ऑपरेट हो सकता है और ये क्रू मेंबर असल में टैंक के टॉरेट में नहीं बल्कि टैंक के हल में बैठेंगे। मतलब ये जो टॉरेट है ये संपूर्ण रूप से अनमैन टॉरेट है, जिसमें कि 105 मिलीमीटर के एक ऑटोमेटेड लोडेड गन का इस्तेमाल किया गया है, जो कि रैपिड फायर कैपेबिलिटी के साथ है और इसमें हाइड्रोडायनामिक सस्पेंशन सिस्टम और हाइब्रिड ड्राइविंग सिस्टम्स का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा इसमें कई तरीके के आधुनिक फीचर जैसे कि स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल होने का दावा किया जा रहा है। इवन दोस्तों, इसके अलावा मीडिया रिपोर्टों में यह तक दावा किया जा रहा है कि इन टैंकों में एक मॉडर्न आर्मर के इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा नया hard kill active protection system, active electronical scan array radar, drone jammer, even remote control weapon station को भी टैंक के टॉरेट के रूप में इस्तेमाल किया गया है ताकि ड्रोन के थ्रेट को न्यूट्रलाइज किया जा सके। अब दोस्तों, ये जो वायरल फोटो है इसके साथ कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं आया है, जिन कारणों की वजह से इन टैंकों के फोटो को देखते हुए कई तरीके के अलग अलग दावे किया जा रहा है और इवन कुछ मीडिया रिपोर्टों में इवन ये तक दावा किया जा रहा है कि चाइना के द्वारा संपूर्ण एक नए जनरेशन के टैंक को तैयार किया गया है। और वहीं पे दोस्तों, आप लोगों को ये भी बता दूं कि कुछ चाइनीज मीडिया रिपोर्टों का ये तक दावा है कि जल्द ही इन टैंकों के मास प्रोडक्शन को भी चाइना के द्वारा शुरू किया जाएगा। हालांकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो भारत के द्वारा भी एक हल्के वजन के टैंक का डेवलपमेंट किया जा रहा है, जो फिलहाल zorawar के नाम से पहचाना जा रहा है और ये टैंक डीआरडीओ और एल एंड टी कंपनी की तरफ से जहां पे एक 25 टन के हल्के वजन के टैंक के रूप में बनाया जा रहा है, तो वहीं पे कुछ रिपोर्टों में ये तक दावा किया जा रहा है कि भारत के जो private sector company Bharat Forge है वो भी अपना एक हल्के वजन के टैंकों का निर्माण कर रहा है। पर दोस्तों, वहीं पे चाइना के ये नए हल्के वजन के टैंकों को भारत के zorawar टैंकों के साथ कंपेयर करके ये तक दावा किया जा रहा है कि चाइना के जो टैंक है ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी में भारत के टैंक से थोड़ा आगे है और ये तक दावा किया जा रहा है कि इसमें अनमैन टॉरेट का इस्तेमाल किया गया है, जिससे कि टैंकों में क्रू का संख्या रिड्यूस होकर दो तक आ चुका है और ये जो अनमैन टॉरेट है, यह संपूर्ण रूप से ऑटो लोडेड कैनन से लैस है, जिससे कि टैंक को ऑपरेट करना या कहे तो टैंक को लड़ाई के क्षेत्र में इस्तेमाल करना और आसान होगा। और दोस्तों, सबसे बड़ा बात यह है कि इन टैंकों को लेकर दावा किया जा रहा है कि यह स्टेल्थ डिज़ाइन का है और इसमें हाइड्रोडायनामिक ट्रांसमिशन सिस्टम्स का इस्तेमाल किया गया है, जिससे कि अलग अलग टेरेन में भी इसका उपयोग किया जा सकेगा। पर दोस्तों 105 मिलीमीटर के अगर टैंक कैनन का इसमें उपयोग किया गया और उसका वज़न अगर 40 टन से कम है तो नो डाउट ये एक हल्के वज़न का ऐसा टैंक होगा जिसका उपयोग चाइना के द्वारा भारत के साथ लगे हुए पहाड़ी क्षेत्र में मतलब लद्दाख जैसे क्षेत्र में किया जा सकता है। पर दोस्तों, इन टेक्नोलॉजी से भी हटके इसमें एक एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम, वो भी हार्ट के लिए एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम इस्तेमाल करने का बात कहा जा रहा है। और आप लोगों को बता दूँ कि फ़िलहाल ऐसे जो एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम है, ये टैंकों के टेक्नोलॉजी में सबसे नवीनतम टेक्नोलॉजी है, जो कि किसी भी तरीके का इनकमिंग प्रोजेक्टाइल को हवा में रोक सकता है। और इन एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टमों को ऑपरेट करने के लिए active electronical scan array radar का इस्तेमाल का बात कहा जा रहा है, जबकि हाल फ़िलहाल के सालों में टैंकों के खिलाफ ड्रोनों का काफ़ी अधिक उपयोग होने के कारण चाइना के द्वारा बताया जा रहा है कि अपने टैंक में ड्रोन प्रोटेक्शन के लिए एक रिमोट कंट्रोल वेपन स्टेशन और गन का उपयोग किया गया है, जो कि रिमोटली ऐसे ड्रोनों को अच्छे खासे डिस्टेंस से न्यूट्रलाइज कर सकेगा। और दोस्तों, फ़िलहाल इन दोनों टेक्नोलॉजी को ही टैंकों के सबसे इनोवेटिव टेक्नोलॉजी के रूप में देखा जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, चाइना के तरफ़ से जब भी ऐसे कोई नए टेक्नोलॉजी या नए डेवलपमेंट का बात कहा जाता है, उसमें कई तरीके के अलग अलग फैक्टर रहता है और चाइना के द्वारा ज़्यादातर समय अपने चीज़ों को काफ़ी बढ़ा चढ़ा के दिखाया जाता है। हालाँकि चाइना कभी भी इन चीज़ों को प्रूव करने के लिए कोई तथ्य नहीं देता है। फ़िलहाल इस बार चाइना के द्वारा केवल मात्र एक फ़ोटो को वायरल किया गया है और वो फ़ोटो भी अगर देखा जाए तो इतना साफ़ या इतना क्लियर नहीं है जिससे कि हमें टैंक के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल सके या चाइना के तरफ़ से टैंकों के टेक्नोलॉजी को लेकर जिन बातों का दावा किया जा रहा है उसे वैलिडेट किया जा सके। पर नो डाउट अगर चाइना की तरफ़ से ऐसे कोई टैंकों का डेवलपमेंट किया गया होगा तो ये भारत के लिए आने वाले समय में एक बहुत बड़े कंसर्न का बात हो सकता है, क्योंकि फ़िलहाल अगर देखा जाए तो indian army के बेड़े में हल्के वज़न का कोई भी टैंक नहीं है और जोरावर शायद पहला ऐसा हल्के वज़न का टैंक हो, जबकि दूसरी तरफ़ अगर मॉडर्न टैंकों को देखा जाए तो भारत के पास जो सबसे आधुनिक टेक्नोलॉजी वाला टैंक है वो है टी नाइनटी टैंक, जो कि रशियन टेक्नोलॉजी का टैंक है। और दूसरी तरफ़ भारत अपने खुद के मेन बैटल टैंकों का भी डेवलपमेंट का काम कर रहा है। हालाँकि ये जो काम है ये लंबे समय से चल रहा है और अब तक इसमें कोई ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं हुआ है। और इस तरीके से अगर चाइना के द्वारा एक के बाद एक टैंकों का निर्माण किया जाता है रहा और भारत के तरफ़ से टैंकों के डेवलपमेंट में डिले होता रहा तो नो डाउट आने वाले लड़ाई में ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा मुश्किल का कारण बनेगा। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे भारत के लिए टैंकों को लेकर जो चिंता है वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ एटलीस्ट इंडियन एयरफोर्स की चिंता को दूर करने के लिए तेज रफ्तार में काम चल रहा है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि जल्द ही इंडियन एयरफोर्स के फाइटर एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टरों में और एक इजरायली मेड हथियार लग सकता है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक कुछ समय से इजरायली कंपनी एल्विट सिस्टम्स की तरफ़ से इंडियन एयरफोर्स के सामने अपने दलाइला मिसाइलों का ऑफ़र रखा जा रहा है और इस बारे में जानकारी रखने वाले अधिकारियों का ये तक कहना है कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ़ से भी दलाइला मिसाइल को लेकर अपना सोच विचार रखा जा रहा है और शायद आने वाले समय में इंडियन एयरफोर्स के और एक हथियार के रूप में ये दलाइला मिसाइलों को भी बेड़े में शामिल किया जाए। बेसिकली दोस्तों, इन मिसाइलों को देखा जाए तो ये इसराइल के द्वारा निर्माण किया हुआ एक एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल या फिर कहे तो लॉइटरिंग म्यूनिशन के कैटेगरी में जाता है। पर इन मिसाइलों के जो नेगोशिएशन है या फिर कहे तो इन मिसाइलों को खरीदने को लेकर जो बातचीत है उसमें फ़िलहाल प्राइस, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और कुछ अन्य फैक्टर एक बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ है। अब दोस्तों, दलाइला मिसाइलों को एक लॉइटरिंग म्यूनिशन के कैटेगरी में इसलिए भी काउंट किया जाता है क्योंकि ये जो मिसाइल है ये टारगेट को हिट करने से पहले आसमान में उड़ान भरता रहता है, जिससे कि टारगेट को बेहतरीन ढंग से आइडेंटिफाई करने के बाद ना के बराबर कोलेटरल डैमेज के साथ टारगेट को निशाना बनाया जा सकता है। और दोस्तों, इन मिसाइलों का एक खास बात और यह है कि इन मिसाइलों में एक टर्बोजेट इंजन का उपयोग किया गया है, जिसके सहारे ये मिसाइल करीब करीब 250 किलोमीटर के एक्सटेंडेड रेंज में काम कर सकता है और काफ़ी अच्छे खासे डिस्टेंस में अच्छे खासे समय तक उड़ान भर सकता है। और दोस्तों, ये दलाइला मिसाइल में जो क्रूज और लॉइटरिंग कैपेबिलिटी के साथ साथ गो अराउंड कैपेबिलिटी है, ये असल में एक सोफिस्टिकेटेड ग्लाइड सिस्टम प्रोवाइड करता है और एक प्रिसीजन टारगेटिंग कैपेबिलिटी देता है, जिससे कि दुश्मन के अगर काफ़ी छुपे हुए टारगेट भी है तो उसे भी निशाना बनाया जा सकेगा। और दोस्तों, दलाइला मिसाइल काफ़ी हल्के वज़न का होने के कारण केवल मात्र इसे फाइटर एयरक्राफ्टों में ही इंटीग्रेट नहीं किया जा सकता है, बल्कि भारत के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले हेलीकॉप्टरों में भी इवन लाइट अटैक हेलीकॉप्टर मतलब एलसीएच प्रचंड में भी इसे इंटीग्रेट किया जा सकता है। और दोस्तों, इन मिसाइलों को एक स्मार्ट मिसाइल के रूप में भी देखा जाता है, क्योंकि एक्सटेंडेड टाइम तक टारगेट के इर्द गिर्द उड़ान भर सकता है और अगर टारगेट आइडेंटिफाई नहीं होता है तो बीच मिशन में मिसाइलों को रोका भी जा सकता है और इवन अगर ज़रूरत पड़ा तो फिर से री एंगेज भी किया जा सकता है। और मिसाइल में एक रियल टाइम वीडियो कैपेबिलिटी भी होने के कारण एक तरीके से डेटा ट्रांसमिशन के तहत टारगेट को बेहतरीन ढंग से आइडेंटिफाई किया जा सकता है और 100 परसेंट कंफर्म होने के बाद मिसाइलों का उपयोग किया जा सकता है। और बताया जा रहा है कि इन मिसाइलों के लॉइटरिंग कैपेबिलिटी को देखते हुए ही इंडियन एयरफोर्स की तरफ़ से मिसाइलों को लेकर इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है। लेकिन दोस्तों, जिस तरीके से पिछले कुछ सालों में भारत के द्वारा मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के ऊपर फोकस किया गया है और जिस तरीके से इसराइल से भी हथियारों को मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत खरीदा जा रहा है, उसे देखते हुए तो यही लग रहा है कि अगर दलाइला मिसाइल आने वाले समय में इंडियन एयरफोर्स के बेड़े का हिस्सा बनता है तो नो डाउट ये भी मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत होगा। फ़िलहाल दोस्तों, दलाइला मिसाइल को अगर देखा जाए तो अस्सी के दशक में इसके इनिशियल वर्जन को सर्विस में लाया गया था, जबकि इसके फुल ऑपरेशनल वर्जन को 1995 में सर्विस में लाया गया था। और इन मिसाइलों का उपयोग सीरियन सिविल वॉर में भी किया जा चुका है और फ़िलहाल इन मिसाइलों का इस्तेमाल केवल मात्र इसराइल के द्वारा किया जा रहा है। केवल 187 किलोग्राम वज़न का ये जो मिसाइल है, ये 2.71 मीटर मतलब करीबन 8 फीट 11 इंच लंबा और 0.33 मीटर मतलब 1 फीट 1 इंच का डायमीटर का है, जबकि इसका विंग स्पैन करीबन 1.15 मीटर मतलब 3 फीट 9 इंच है। और ये एक किलोग्राम के मिसाइल में करीब करीब 30 किलोग्राम के ओवरहेड रहता है और ये 250 किलोमीटर रेंज तक काम कर सकता है। इवन ये अट्ठाईस फीट या फिर कहते तो साढ़े आठ किलोमीटर के ऊंचाई में भी जा सकता है और रिपोर्ट के मुताबिक इसके जो मैक्सिमम स्पीड है वो मार्क 0.3 से लेकर 0.7 के दरमियान रहता है, जबकि कुछ कुछ क्षेत्र में ये मार्क 0.8 तक की रफ्तार पकड़ सकता है। और दोस्तों, इन मिसाइलों के जो सर्कुलर एरर प्रोबेबल है, वो करीब करीब एक मीटर या फिर कहे तो तीन फीट तीन इंच का है, जिन कारणों के वजह से इसे एक पिन पॉइंट एक्यूरेट मिसाइल कहा जाता है। दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो इन मिसाइलों का उपयोग aircraft, helicopter, ground launch vehicle, even sea launch mechanism में भी किया जा सकता है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि क्या भारत के द्वारा दलाइला मिसाइलों को इसराइल से खरीदा जा सकता है या फिर भारत के पास दलाइला मिसाइलों के जैसे ऑल्टरनेटिव कैपेबिलिटी के कोई स्वदेशी मिसाइल है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।